उसके बाद अगली शक्ति लोकसभा की पदच्युत संबंधी शक्तियाँ हैं। पदच्युति से अर्थात है कि किसी को किसी के पद से हटाने की शक्ति। हटाने की शक्ति की बात करते हैं तो किस व्यक्ति को हटाने के लिए महाभियोग का प्रावधान है? प्रावधान है राष्ट्रपति के लिए। महाभियोग अर्थात इंपीचमेंट, जिसका ज़िक्र मैंने किसी अन्य अध्याय में विस्तार से किया है। लोकसभा और राज्यसभा दोनों मिलकर महाभियोग लगाकर उसे पद से हटा सकते हैं। और उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए यदि राज्यसभा अपने सदस्यों के बहुमत से उसे पास करता है तो लोकसभा भी उसे पारित कर सकता है। तो राष्ट्रपति के मामले में दोनों मिलकर महाभियोग और उपराष्ट्रपति के मामले में राज्यसभा पहले अपने सदस्यों के बीच में इस प्रस्ताव को पास करेगा। ऐसी स्थिति क्यों? राज्यसभा पे में पहले प्रस्ताव क्यों उपराष्ट्रपति को लेकर? क्योंकि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, पदेन सभापति होता है। अर्थात जो व्यक्ति, जो भी व्यक्ति उपराष्ट्रपति चुना जाएगा, वह राज्यसभा का अध्यक्ष होगा। उल्टा ना समझें, अर्थात ऐसा ना बोलें कि जो भी व्यक्ति राज्यसभा का अध्यक्ष होगा वह उपराष्ट्रपति होगा, ऐसा नहीं होता। तो उपराष्ट्रपति जो है वह राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष है, इसलिए उसे हटाने की प्रक्रिया में पहले राज्यसभा की भूमिका आती है। और यदि राज्यसभा उस प्रस्ताव को पारित करती है तो उसके पश्चात लोकसभा के पारित होने पर राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। रही बात न्यायालय के न्यायाधीशों की, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय, यहाँ के न्यायाधीशों को हटाने के मामले में दोनों लोकसभा और राज्यसभा मिलकर महाभियोग का आरोप लगने पर उसे पारित कर सकते हैं। अर्थात इस मामले में दोनों को समान अधिकार है मिलकर। अर्थात राष्ट्रपति का महाभियोग या न्यायाधीशों पर लगने वाला महाभियोग जो केवल उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों पर लगता है, इस मामले में लोकसभा राज्यसभा बराबर। उपराष्ट्रपति के मामले में राज्यसभा को प्राथमिकता है, जिसका कारण बताया गया। इसके अलावा मुख्य चुनाव आयुक्त, नियंत्रक एवं महालेखाकार, इनके विरुद्ध यदि प्रस्ताव पारित हुआ तो लोकसभा के प्रस्ताव के आधार पर राष्ट्रपति उन्हें पदच्युत कर सकता है। अर्थात इनके मामले में किसका प्रस्ताव महत्वपूर्ण है? लोकसभा का। उपराष्ट्रपति के मामले में राज्यसभा का, महालेखाकार, विधेयक आदि के मामले में, निर्वाचन आयोग के मामले में लोकसभा का। तो कुछ मामलों में दोनों को समान अधिकार हैं पदच्युत करने के, कुछ मामलों में राष्ट्रपति, कुछ मामलों में लोकसभा को अधिकार है पदच्युत करने की प्राथमिकता, और कुछ मामलों में राज्यसभा को प्राथमिकता दी गई पदच्युत करने के। ये हुई पद से हटाने संबंधी अधिकार। इसके बाद अब आते हैं हम अगली शक्ति, अगली कार्य कार्य के दायरे पर, और वह है जनता की शिकायतों का निवारण। इसके क्या मायने हैं? जनता की शिकायतों का निवारण का अर्थ है कि लोकसभा के जो सदस्य हैं वो प्रत्यक्ष रूप से जनता से चुने जाते हैं, जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं, और जनता का प्रतिनिधित्व करने सदन के अंदर ऐसा करते हुए वे जनता की बातों को सदन में उठाते हैं, चाहे वे जनता की शिकायतें हों, उनके विचार हों या उनकी भावनाएँ हों। विशेषकर अपने निर्वाचन क्षेत्र के विचार भावनाओं को वह सदन में उठाते हैं, और ऐसा करते हुए वे क्या करते हैं? जनता की शिकायतों का निवारण करने का प्रयास करते हैं। ये जो बातें उठाते हैं ये किसके लिए उठाते हैं? किसका ध्यान आकर्षित करते हैं इन बातों पर? सरकार का ध्यान। और सरकार के मायने यहाँ क्या है? कार्यपालिका। कार्यपालिका के मायने यहाँ क्या हैं? कार्यपालिका अर्थात मंत्रिपरिषद के सदस्यों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करते हैं जनता की शिकायतों को उठाते हुए। उसी सदन में स्थायी कार्यपालिका के सदस्य भी बैठे रहते हैं संबंधित विभागों के। जब भी लोकसभा या राज्यसभा का सत्र होता है तो राजनीतिक कार्यपालिका के सदस्य तो रहते ही हैं, स्थायी कार्यपालिका के संबंधित अधिकारी भी सदन के एक हिस्से में बैठे रहते हैं। और इस प्रकार जनता की शिकायतों के निवारण, जनता की बातों की सुनवाई, जनता के विचारों से सरकार को अवगत कराने का काम या कार्यपालिका को अवगत कराने का काम लोकसभा में ही होता है। राज्यसभा में राज्यों के प्रतिनिधि होते हैं। वैसे राज्यों के प्रतिनिधि होने के नाते भी वे जनता की ही तो आवाज़ उठाते हैं, लेकिन मुख्य रूप से वो किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? राज्यों का। इसलिए जहाँ तक जनता के सुनवाई की बात है, उसमें लोकसभा की बहुत अहम भूमिका है।
लोकसभा के सदस्य ये सतत प्रयास करते हैं कि सरकार अपनी नीतियों का जो निर्माण कर रही है या अपने कार्यों का जो संपादन कर रही है, उसमें सबसे महत्वपूर्ण बिंदु को ध्यान में रखे और वह है जनता का हित। जनता का हित सरकार के लिए सर्वोपरि होना चाहिए और यदि सरकार अर्थात कार्यपालिका इस उद्देश्य से भटक रही है तो लोकसभा के सदस्य विभिन्न शस्त्रों के जरिए, जिनका जिक्र मैंने पूर्व में किया है, विभिन्न अस्त्रों के जरिए सरकार पर लगाम रखने की कोशिश करते हैं, लगाम लगाते हैं। और यदि इसमें भी असफल हुए तो फिर अविश्वास प्रस्ताव जैसे प्रस्ताव लाकर सरकार को बदल भी सकते हैं, सरकार को पदच्युत कर सकते हैं। तो लोकसभा के सदस्य इन सब प्रस्तावों के माध्यम से सरकार की नीतियों, सरकार की कानून निर्माण की प्रक्रिया में, सरकार के कार्यों के संपादन में पैनी नज़र रखते हैं, उसे एक तरीके से नियंत्रित रखते हैं और यह काम लोकसभा ही करती है। इसलिए लोकसभा की एक शक्ति है जनता की शिकायतों का निवारण करने की शक्ति। इन सब शक्तियों के बाद अंतिम शक्ति जो है वह है अन्य की श्रेणी में। अन्य की श्रेणी में क्या शक्तियां हम गिना सकते हैं? लोकसभा की संकट काल की घोषणा के बाद एक महीने के अंदर संकट काल की घोषणा संसद में स्वीकार होए, अन्यथा संकट काल एक माह बाद अपने आप समाप्त हो जाएगा। संसद से स्वीकार होना जरूरी है। किस तारीख से? जिस तारीख को आपातकाल घोषित हुआ उस तारीख से एक माह के अंदर संसद की अनुमति जरूरी है। और जब संसद की बात कर रहे हैं तो इसका अर्थ लोकसभा, राज्यसभा दोनों, और मुख्य रूप से लोकसभा। और यदि एक माह के अंदर संसद द्वारा यह पारित नहीं हुआ प्रस्ताव आपातकाल को बढ़ाने का, तो लोक तो अपने आप आपातकाल हटा हुआ माना जाएगा, समाप्त माना जाएगा। इसके अलावा राष्ट्रपति जो क्षमा देता है अपराधियों को या उनके सज़ा को बदलता है, उम्र कैद में या फांसी की सज़ा को उम्र कैद में या सज़ा के काल को, तो राष्ट्रपति के लिए ज़रूरी है कि ऐसा करने से पहले वह संसद की अनुमति ले, संसद की स्वीकृति ले।
राष्ट्रपति द्वारा दी जाने वाली सर्व क्षमा, जिसे अंग्रेजी में एमनेस्टी कहते हैं, एमनेस्टी की भी संसद से स्वीकृति लेना आवश्यक होता है। अर्थात अन्य शक्तियों के मामले में यदि बात करें तो संकट काल और एमनेस्टी दोनों मामले में दोनों सदनों की ताकत बराबर है, लेकिन दोनों सदनों की सहमति आवश्यक है। निष्कर्ष ये, जैसा कि एमपी शर्मा ने कहा है, इन शक्तियों के आधार पर जिसका हमने जिक्र किया, उन्होंने कहा है कि यदि संसद राज्य का सर्वोच्च अंग है, अर्थात व्यवस्थापिका सरकार का सर्वोच्च अंग है, तो लोकसभा जो है वो संसद का सर्वोच्च अंग है। ये पूरी तरह साबित होता है कि संसद में लोकसभा अति महत्वपूर्ण है और देश के मामले में, राज्य के मामले में संसद महत्वपूर्ण है। तो इसका मतलब ये हुआ कि पूरे देश की व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था में लोकसभा की सबसे अहम भूमिका होती है, वह सर्वोच्च संस्था है और उसकी ये शक्तियां जिसका मैंने जिक्र किया इस बात को साबित करती हैं। लोकसभा के बारे में विस्तार से समझने के बाद अब हम आते हैं राज्यसभा की ओर, अर्थात दूसरे सदन की ओर, जो अपर हाउस भी कहलाता है, उच्च सदन भी कहलाता है और हाउस ऑफ स्टेट्स भी कहलाता है, राज्यसभा। राज्यसभा लोकसभा की तुलना में निश्चित रूप से इसकी शक्तियां कम हैं, लेकिन फिर भी इसका महत्व है। और इसका कितना महत्व है और क्यों महत्व है, इसके बारे में मैं पूर्व में जिक्र कर चुका हूं। ये बताते समय कि हमें दो सदनों की ज़रूरत क्यों है, भारतीय संविधान में द्विसदनात्मक संसद का प्रावधान क्यों किया गया है, ये बताते समय राज्यसभा की महत्ता पर विशेष प्रकाश डाला गया था और इसलिए उसे पुनः यहाँ दोहराने की जरूरत नहीं है। राज्यसभा जो है वो किसका प्रतिनिधित्व करती है? राज्यों का। भारतीय संघ की जो इकाइयाँ हैं, जैसे भारत के संदर्भ में भारतीय संघ की तीस इकाइयाँ हैं, उनतीस राज्य और एक यूनियन टेरिटरी जिसकी भी अपनी राज्य सरकार है, दिल्ली। तो इन इकाइयों का प्रतिनिधित्व राज्यसभा करती है।
और ऐसा करते हुए राज्यसभा अपनी भूमिका द्विसदनात्मक व्यवस्था में बखूबी निभा रही है। इसके बारे में अब थोड़ा समझाने। सबसे पहले इसकी सदस्य संख्या 250 अनुच्छेद 80 के अनुसार। और इसमें से 238 जो हैं वो निर्वाचित हैं। और कहाँ से निर्वाचित होते हैं? राज्यों से, जिसे हम संघों की इकाइयाँ कहें। याद रखें, संघों की इकाइयाँ अर्थात राज्य, और केंद्र शासित प्रदेशों से अर्थात यूनियन टेरिटरी से। यहाँ से कितने लोग चुने जाते हैं? 238। और 12 लोग मनोनीत होते हैं। मनोनीत होने के आधार क्या हैं? ऐसे व्यक्ति जो कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा आदि क्षेत्र में जिन्होंने प्रसिद्धि हासिल की हो, जिन्होंने जो पारंगत हों आदि आदि, अपने कौशल में जिन्हों जिन अपने हुनर में जो आ, समाज में बहुत ऊंचा स्थान पाए हों, साहित्य का क्षेत्र हो, संगीत का क्षेत्र हो, कला हो, खेल कूद हो आदि आदि, इन्हें नामित किया जाता है राष्ट्रपति द्वारा। भारतीय संविधान के अनुसार जो इकाइयां हैं, जिसमें राज्य कह रहा हूं, उनके राज्यों को जनसंख्या के आधार पर राज्यसभा में प्रतिनिधित्व दिया गया है। जैसे लोकसभा में भी जनसंख्या के आधार पर, पर लोकसभा में जहां 543 निर्वाचन क्षेत्र हैं, राज्यसभा में ऐसे निर्वाचन क्षेत्र राज्य के आधार पर हैं। एक राज्य यानी एक निर्वाचन क्षेत्र ही समझ लीजिए। और बहुप्रतिनिधित्व निर्वाचन श्रेणी प्रणाली के अंतर्गत एक राज्य से एक से ज़्यादा प्रतिनिधि चुने जाते हैं और वो राज्य से चुने जाते हैं, निर्वाचन क्षेत्रों से नहीं। और राज्यों के प्रतिनिधियों की संख्या वहाँ की जनसंख्या के आधार पर तय होती है। इस संबंध में संविधान में व्यवस्था है कि एक राज्य की जनसंख्या में पहले 10 लाख पर एक और बाद के हर 20 लाख पर एक, ये वहाँ का, यहाँ का नियम है। बता दूं, पहले 10 लाख पर एक राज्यसभा में, उसके बाद हर 20-20 लाख पर एक राज्यसभा सदस्य। दूसरे शब्दों में छत्तीसगढ़ में यदि 11 राज्यसभा सदस्य हैं तो 11 में से पहले सदस्य 10 लाख और बचे हुए 10 सदस्य 2 करोड़। तो एक अंदाज हम लगा सकते हैं राज्यसभा की सदस्यों की संख्या के आधार पर। किसी राज्य के राज्यसभा के सदस्यों की संख्या के आधार पर हम उस राज्य की जनसंख्या का अंदाज़ा लगा सकते हैं। जैसे अभी मैंने आपको लगाया, छत्तीसगढ़ की जनसंख्या लगभग इतनी होनी चाहिए। पहले 10 लाख पर एक सदस्य तो 11 में से एक सदस्य पहले 10 लाख पर, बचे 10 सदस्य हर 20 लाख पर तो 2 करोड़ इनकी हुई। तो 2 करोड़ 10 लाख के आसपास छत्तीसगढ़ की जनसंख्या थी जब राज्यों, राज्यसभा की सीटों का वितरण हो रहा था। इसके साथ ये भी व्यवस्था है कि हर राज्य को राज्यसभा में कम से कम एक सीट तो अवश्य मिले, अर्थात कम से कम 10 लाख की जनसंख्या तो रहे एक राज्य की। संघ में राज्य का प्रतिनिधित्व बहुत महत्वपूर्ण है। राज्य और देश दोनों एक तरीके से संघवाद में समान स्तर पर रहते हैं। तो राज्यों के प्रतिनिधित्व की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए यह प्रावधान किया गया है कि हर राज्य से न्यूनतम एक प्रतिनिधि तो आए। केंद्र शासित प्रदेशों में अंडमान निकोबार, दमन दीव, लक्ष्य, चंडीगढ़ आदि, इन्हें राज्यसभा में कोई प्रतिनिधित्व नहीं है। राज्यसभा का प्रतिनिधित्व इनमें से अधिकतर केंद्र शासित प्रदेशों को नहीं है, क्योंकि ये राज्य नहीं है, ये केंद्र शासित प्रदेश हैं, यूनियन टेरिटरी है, और इनकी अपनी विशेष भौगोलिक स्थिति है, इनका अपना विशेष स्थान है, इसलिए इसे केंद्र के तहत रखा गया है, किसी राज्य के तहत इन क्षेत्रों को नहीं दिया गया है, और इसलिए इन क्षेत्रों से राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं है। इतनी बात आपको राज्यसभा के गठन के बारे में स्पष्ट हो गई। कॉन्स्टिट्यूशन या कॉम्पोजिशन ऑफ राज्यसभा। लोकसभा के गठन का जिक्र करते हुए जैसे हमने विस्तार से राज्यवार लोकसभा सदस्यों की संख्या को देखा और समझा और जाना कि पाँच निर्वाचित क्षेत्र कैसे पूरे देश में विभाजित हुए हैं, यहाँ हम राज्यसभा में राज्यों और केंद्र शासित सदस्यों की संख्या के बारे में थोड़ा देखें। आंध्र प्रदेश को 11 सदस्य मिलते हैं राज्यसभा के, वहीं असम को मात्र एक। राज्यसभा के सदस्यों के प्रतिनिधित्व की बात करें तो असम को मात्र एक, और वहीं दूसरी ओर सबसे ज़्यादा सदस्यों की संख्या देखी जाए तो राज्यसभा में महाराष्ट्र को जहां 19, तमिलनाडु को 18, बिहार को 16।
इस प्रकार हम देखते हैं कि सदस्यों की संख्या जनसंख्या के आधार पर प्रोपोर्शनेटली बांटी गई है। केरल, नागालैंड, हिमाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, इसमें बहुत ही कम संख्या में प्रतिनिधित्व है, लेकिन ये बात सुनिश्चित की गई है कि हर राज्यों का प्रतिनिधित्व रहे। उत्तर प्रदेश का प्रतिनिधित्व सबसे ज़्यादा है, 80 सदस्य, 80 सीटें। ऐसे ही राज्यसभा में भी उनकी संख्या उत्तर प्रदेश राज्य से सबसे ज़्यादा है। कुल वहाँ से 31 सदस्य चुने जाते हैं और क्रमवार चुने जाते हैं और कुल संख्या वहाँ के सीटों की है 31। इसके अलावा जैसा मैंने बताया, छत्तीसगढ़ से पाँच राज्यसभा में और 11 लोकसभा में। फिर झारखंड, तेलंगाना, गोवा, इसमें क्रमशः छः, सात और एक। संघ शासित प्रदेशों की बात करें तो दिल्ली की तीन सीटें हैं दिल्ली को। जैसा मैंने प्रारंभ में भी बताया है, शुरू में भी बताया है कि दिल्ली की एक खास स्थिति है। वह यूनियन टेरिटरी होते हुए भी एक तरह से राज्य का दर्जा लिया हुआ है, क्योंकि उसकी अपनी स्वयं की विधानसभा है, उसके अपने स्वयं के मुख्यमंत्री हैं। तो दिल्ली की राज्यसभा की सात सीटें, लोकसभा की सात और राज्यसभा की तीन हैं। पांडिचेरी की एक। इन सब के अलावा राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्यों की संख्या बारह है और इस स्थिति में दो सौ अड़तीस धन बारह कुल संख्या होती है 250। ये राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं, इस बात का ख्याल रखें। और लोकसभा और राज्यसभा में राज्यों से आने वाले सदस्यों की संख्या अलग-अलग है। जैसे छत्तीसगढ़ के संदर्भ में 11 सदस्य लोकसभा में जाते हैं, यानी यहाँ छत्तीसगढ़ में 11 निर्वाचन क्षेत्र हैं और ये अपने निर्वाचन क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं। वहीं राज्यसभा में पाँच लोग राज्यसभा से चुनकर जाते हैं और ये पाँच लोग राज्य का प्रतिनिधित्व करते हैं, किसी निर्वाचन क्षेत्र का नहीं। अब आते हैं मनोनीत सदस्यों के बारे में थोड़ा जान लें कि ये कौन लोग होते हैं। राज्यसभा की सदस्यता के लिए अनुच्छेद 102 में उनकी योग्यताएँ निर्धारित की गई हैं। अनुच्छेद 102।
और ये योग्यताएँ वही हैं जो मोटी मोटी लोकसभा के लिए भी हैं। अंतर केवल आयु का है। राज्यसभा की सदस्यता के लिए ज़रूरी है कि न्यूनतम आयु 30 वर्ष हो, जबकि लोकसभा की सदस्यता आपको याद होगा, वहाँ की न्यूनतम आयु 25 वर्ष हो। राज्यसभा की सदस्यता के लिए दूसरी शर्त है भारत का नागरिक होना। तीसरी शर्त है दिवालिया अथवा पागल घोषित ना हो। चौथी योग्यता, आवश्यक योग्यता है किसी लाभ के पद पर ना हो, केंद्र सरकार या राज्य सरकार की नौकरी में ना हो। और पांचवी, ऐसी अन्य योग्यताएँ वह रखता हो जो संसद के द्वारा समय समय पर निश्चित की जाए। अर्थात किसी कारणों से पात्रता में यदि परिवर्तन करता है संसद तो वह भी उस पर लागू होगी। अंतिम जो इसकी योग्यता, अर्हता है, वह है उन्नीस सौ इक्यावन के जनप्रतिनिधित्व अधिनियम के अनुसार राज्यसभा के उम्मीदवार के लिए उस राज्य का नागरिक होना आवश्यक है जिस राज्य से वह चुनाव लड़ रहा है। सुने, उन्नीस सौ इक्यावन जनप्रतिनिधित्व अधिनियम एक बहुत महत्वपूर्ण शर्त राज्यसभा के संबंध में है कि चूँकि राज्यसभा का सदस्य राज्य का प्रतिनिधित्व करता है, उसे उस राज्य का नागरिक होना आवश्यक, उस राज्य का मतदाता होना आवश्यक है। नागरिक तो रहेगा ही, स्वाभाविक है, पर मतदाता होना भी आवश्यक है। ये उन्नीस सौ इक्यावन की स्थिति। यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात कहना चाहूँगा नागरिकता के बारे में। उसे भारत का नागरिक होना आवश्यक है, अर्थात कोई विदेशी इसमें राज्यसभा का सदस्य नहीं बन सकता। लेकिन कुछ शर्तें यदि, अर्हताएँ यदि वह विदेशी पूरा करता है, तब वह भारत की नागरिकता पा सकता है और भारत की नागरिकता पाने के बाद वह भी राज्यसभा का सदस्य बन सकता है। वो शर्तें क्या हैं, ये हम नागरिकता के अध्याय के अंतर्गत पढ़ेंगे कि नागरिकता के लिए क्या-क्या शर्तें हैं और ऐसी कौन सी शर्तें हैं जो विदेशी यदि पूरा करे तो वो भारत का नागरिक हो सकता है। पर आपको ये मालूम होना चाहिए कि भारत का नागरिक होना जरूरी है, विदेशी ना हो नागरिकता के मामले में।
मैंने आगे बताया आपको कि उन्नीस सौ इक्यावन के अधिनियम के तहत राज्य का मतदाता होना जरूरी है जहां से वह राज्यसभा का सदस्य चुना जाना चाहता है, कोई भी व्यक्ति। लेकिन 2003 में राज्यसभा की रचना की पद्धति में कुछ बदलाव किए गए। 2003 में राज्यसभा के संगठन को लेकर कुछ बदलाव हुए। थोड़ा नजर उन बदलाव पर डालें। पहला बदलाव, मूल संविधान में जो व्यवस्था थी कि राज्य का मतदाता होना जरूरी है जहां से वह चुनाव लड़ना चाहता है, अब वह बात हटा दी गई है। अब यह नियम लागू नहीं होता। अब यह स्पष्ट है कि राज्यसभा के उम्मीदवार के लिए उस राज्य का निवासी होना आवश्यक नहीं जिस राज्य से वह चुनाव लड़ना चाहता है, अर्थात वह कहीं का भी मतदाता हो ये जरूरी है। जरूरी नहीं हो उसी राज्य का हो जहां से वो मत, जहां से वह चुनाव लड़ना चाहता हो। ये हुआ पहला परिवर्तन 2003। दूसरा परिवर्तन 2003 में लाया गया कि गुप्त मतदान के बदले अब खुला मतदान भी हो सकता है। मतदान का प्रयोग राज्यसभा में गुप्त मतदान के स्थान पर खुले मतदान की व्यवस्था को भी अपनाया गया। आखिर ऐसा क्यों? जब गुप्त मतदान था, गुप्त मतदान की व्यवस्था थी, तो दुर्भाग्य से राज्यसभा के चुनाव में विधायक धन के प्रलोभन में प्रभावित होकर मत का उपयोग देते थे, करते थे। क्योंकि जब वो मत डालते थे तो गुप्त होता था, किसी को जानकारी नहीं रहती थी। तो ऐसा मालूम हुआ, पता लगा कि बहुत बार ऐसे लोगों के लिए विधायकों ने मत दिया है जिन्होंने भ्रष्ट प्रैक्टिस अपनाकर उनको पैसे देकर अपनी ओर प्रभावित किया है। अर्थात धन के प्रलोभ से प्रभावित होकर अपने मताधिकार का प्रयोग कई बार हुआ है। ये बड़ी दुर्भाग्य की स्थिति है और भ्रष्टाचार की एक पराकाष्ठा भी है। इस भ्रष्ट आचरण को समाप्त करने के लिए राज्यसभा के चुनाव में गुप्त मतदान के स्थान पर खुला मतदान, ताकि ये स्पष्ट हो जाए कि उसने किसको मत दिया है। इस प्रकार ये दो परिवर्तन 2003 में राज्यसभा की रचना की पद्धति के संबंध में किए गए।